Friends, welcome to IT index. आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं router password recovery. मतलब हम लोग आज password recovery पढ़ेंगे। router का password अगर आप भूल जाते हो किसी तरीके से, या आपको कुछ ऐसा router मिलता है कि उसको आपको password को रिकवर करना है, तो वो किस तरीके से आप रिकवर करोगे, उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए हम लोग स्क्रीन पे चलते हैं और स्क्रीन पर देखिए मैंने लिखा हुआ है router password recovery. तो सिंपल सा मेथड है। अगर मैं इस वीडियो को रिलेट कराऊं वीडियो नाइन्थ वीडियो से, जिसमें मैंने आपको कंपोनेंट्स के बारे में बताया था और बूटिंग प्रोसेस के बारे में बताया था, उधर मैंने बात की हुई थी register वैल्यू की, राइट। तो register वैल्यूज के बारे में बात की थी, राइट। तो register वैल्यूज में मैंने आपको zero x two one zero two के बारे में बताया था, प्लस मैंने zero x two one four two के बारे में बताया था, राइट। इन दोनों register वैल्यू के बारे में मैंने डिस्कस किया था और मैंने आपको ये बोला था कि बाय डिफॉल्ट जो register वैल्यू सेलेक्ट होती है वो register वैल्यू होती है zero x two one zero two, ये डिफॉल्ट होती है। बट अगर मैं register वैल्यूज को चेंज करके zero x two one four two कर देता हूं तो कंडीशन क्या होगी? कंडीशन ये होगी कि router जब बूट करेगा, ध्यान से सुनिएगा, router जब बूट करेगा उस टाइम पे router एनवी रैम के अंदर जो आपकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल रखी हुई है, स्टार्टअप कॉन्फ़िग फाइल रखी हुई है, उसको चेक नहीं करेगा। और router क्या करेगा, बूट करने के बाद router ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड कर देगा, रन करा देगा विदाउट कॉन्फ़िगरेशन फाइल। तो इसका मतलब आपको समझ में आई बात कि अगर आप register value zero x two one four two कर देते हो तो आप router में एंट्री कर जाओगे विदाउट password. लेकिन अब आपके माइंड में एक बात आ रही हो कि मैं अगर router में विदाउट password एंट्री करता हूं तो क्या मुझे प्रीवियस जो कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल है क्या मिल जाएगी वापस? यस, कॉन्फ़िगरेशन की फाइल आपको कहां रखी हुई है? एनवी रैम में, नॉन वोलेटाइल रैम के अंदर। आपने इस register वैल्यू को चेंज करके फाइल को डिलीट नहीं किया, register वैल्यू को चेंज करके आपने router को ये बताया है कि ये इग्नोर कर देना स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन को, मतलब विदाउट स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन के चेक किए, किए हुए आईओएस फाइल को लोड कर देना है, राइट। तो इसका मतलब यह है कि मैं फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले इस register वैल्यू को चेंज कर देता हूं password recovery में, जो कि by default zero x two one zero two है, इसको चेंज करके टू वन फोर टू कर देता हूं। मैंने आपको बताया था <clears throat> sorry, उसी वीडियो के अंदर हमने आपको ये भी बताया था कि भाई रोमन मोड में आपको जाना पड़ेगा।
किस मोड में जाना पड़ेगा? रोमन मोड में। मीन्स अगर आप password recovery करते हो या बहुत सारी चीज़ें मतलब और भी डायग्नोस करते हो, चीज़ों को ट्रबल शूट करते हो, एट that time आप जो मोड सेलेक्ट करोगे वो रोमन मोड होगा। ओके, तो जब भी password recovery करनी है तो और रजिस्टर वैल्यूज़ को चेंज करना है तो रजिस्टर वैल्यू को चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें कहाँ जाना होगा? रोमन मोड में, और रोमन मोड में जाने के बाद इस रजिस्टर वैल्यू को चेंज करेंगे। ओके, तो रोमन मोड में कैसे जाएंगे? राउटर को रोमन मोड में ले जाने के लिए आप कंट्रोल प्लस ब्रेक की प्रेस करिए। अब ब्रेक की का मतलब बहुत सारे लैपटॉप्स होते हैं, बहुत सारे डेस्कटॉप, डेस्कटॉप में तो आपको कीबोर्ड पे ब्रेक की मिल जाएगी, लेकिन मल्टीपल लैपटॉप्स ऐसे मिलेंगे बहुत सारे जिसमें ब्रेक की आपको डायरेक्टली शो नहीं करेगा। एट that time आप क्या करोगे, सिंपल गूगल करिए, उसमें देखिए कि डेल के लिए ब्रेक की कौन सी है, उसमें मल्टीपल कुछ कीज होंगी, कॉम्बिनेशन होगा। डेल लैपटॉप के लिए अलग, लेनोवो के लिए अलग, आसूस के लिए, मल्टीपल डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के लैपटॉप के लिए अलग अलग कीज होंगी, फंक्शन के साथ होंगी, एफ एन करके फंक्शन बना होगा उसके साथ कीज होंगी, वो देख लीजिए और उसके साथ आप कंट्रोल ब्रेक की जगह उन कीज को प्रेस करिए, राइट। ओके, तो मैं अभी कंट्रोल ब्रेक की हेल्प से आपको राउटर के आईओएस को, मैं राउटर मैं 1841 यूज़ कर रहा हूं, जैसा कि प्रीवियस में मैंने बेसिक कॉन्फ़िगरेशन इस पे आपको बताई थी। इस राउटर का पासवर्ड जो कॉन्फ़िगरेशन मैंने की थी वो ऑलरेडी प्रेजेंट होगी, और अगर कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल को मैं कॉन्फ़िगर्ड राउटर को एक्सेस करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है अगर पासवर्ड लगाया है तो पासवर्ड मांगेगा भी, और पासवर्ड मैं भूल चुका हूं, सपोज पासवर्ड मुझे नहीं पता है, तो उस कंडीशन में मुझे रोमन मोड में जाके register value zero x two one four two करनी पड़ेगी। इससे होगा क्या, होगा ये कि राउटर डायरेक्टली ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में लोड कर देगा विदाउट कॉन्फ़िगरेशन फाइल के, क्योंकि पासवर्ड आपका कहाँ रखा हुआ है, कॉन्फ़िगरेशन फाइल में, और कॉन्फ़िगरेशन फाइल को इग्नोर कर दिया तो ऑब्वियस सी बात है आपका राउटर एक्सेस कर लोगे आप इजिली। ओके, अब आपके माइंड में ये बात आती है, देखिए ध्यान से, ये आनी भी चाहिए, क्या आ रही होगी कि ये रही रैम और ये हो गया एनवी रैम, राइट। समझिएगा बात ध्यान से। मैं ये कह रहा हूं कि एनवी रैम की फाइल को चेक नहीं करेगा, इसका मतलब जो स्टार्टअप वाली फाइल है वो फाइल ऑलरेडी एनवी रैम में होगी, वो फाइल तो कहीं नहीं जा रही। आप डायरेक्टली जो इंटरनेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको रैम में लोड करा देते हो विदाउट एनवी रैम की कॉन्फ़िगरेशन को चेक किए हुए। तो अब ये आपका सेटअप मोड आ गया, यहां पे आपका आ जाएगा राउटर ग्रेटर देन, ठीक है, आप यूजर सेटअप मोड के अंदर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इनेबल करोगे विदाउट पासवर्ड। आप इनेबल करने के बाद कहां आ जाओगे, राउटर हैज प्रिविलेज मोड में आ जाओगे विदाउट पासवर्ड।
बट आपको कॉन्फ़िगरेशन अभी भी कहां पड़ी हुई है, स्टार्टअप में, बट आपको कॉन्फ़िगरेशन के चेंजेस करने हैं। क्यों? क्योंकि आपको पासवर्ड देना है, नया पासवर्ड क्रिएट करना है, क्योंकि पासवर्ड अगर सीक्रेट लगा होगा तो आप देख तो नहीं पाओगे, बट पासवर्ड नया क्रिएट तो कर सकते हो। तो उसका तरीका यह है, फिर आपको इस स्टार्टअप फाइल को कॉपी करना पड़ेगा कहाँ पे, रैम में, तभी तो आप चेंजेस कर पाओगे, क्योंकि फाइल इसी फाइल में चेंजेस करने हैं आपको। तो उसका तरीका यह है कि सिंपली आपको एक कमांड रन करनी पड़ेगी प्रिविलेज मोड में, कॉपी। अब कॉपी किसको करना है, स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, तो स्टार्टअप कॉन्फ़िग को किस पे करना है, रनिंग कॉन्फ़िग, तो रनिंग रैम में करना है तो रनिंग कॉन्फ़िग। इस कमांड की हेल्प से आप स्टार्टअप की फाइल को रनिंग में कॉपी करोगे, मींस एनवी रैम से रैम में आपकी फाइल आ जाएगी और वहां पे आप सारे चेंजेस करोगे, जो भी आपको चेंजेस करने हैं, आईपी चेंज करना है या फिर पासवर्ड चेंज करना है, वो सारे चेंजेस करके अगेन आप सेव कर दोगे। सेव करने की अगेन कमांड है copy startup to running, running to startup, otherwise W R कर दोगे, राइट। शॉर्टकट कमांड है, राइट। इससे एंटर करके आपकी कॉन्फ़िगरेशन सेव हो जाएगी। तो ये बात समझ में आ गई कि आपका पासवर्ड भी आपने नया दे दिया, आपकी कॉन्फ़िगरेशन भी इरेज नहीं हुई, इस तरीके से। अब इसको कर लेते हैं फटाफट, सारी चीजें चेंज कर लेते हैं हम लोग। ओके, तो सबसे पहले router को एक्सेस करने का तरीका क्या है, हमें पुट्टी करना पड़ेगा। मैंने पुट्टी पे क्लिक किया, करने के बाद सीरियल, सीरियल के बाद कॉम बताना पड़ेगा। मैं router ऑन भी कर देता हूं, राइट। इसको मैं कॉम थ्री, पहले प्रीवियस में कॉम थ्री था इसलिए अभी मैंने देखा नहीं, अदरवाइज आप डिवाइस मैनेजर में जाके चेक कर सकते हो जो भी कॉम नंबर हो। देखिए ध्यान से, अब स्क्रीन की तरफ देखें तो यहाँ पे router रिस्टार्ट हो चुका है और रिस्टार्ट होने के बाद मतलब मैंने router को अभी ऑन किया, ऑन करने के बाद अभी दिखा रहा IT index, ठीक। इसका मतलब कॉन्फ़िगरेशन पहले से प्रेजेंट है। मैंने क्यों कहा कॉन्फ़िगरेशन प्रेजेंट है, क्योंकि होस्ट नेम चेंज है। अदरवाइज बाय डिफॉल्ट अगर इसने डिफॉल्ट आईओएस को उठाया होता विदाउट कॉन्फ़िगरेशन फाइल, तो यहाँ पे router लिख के आ रहा होता जहां पे IT index लिखा हुआ है, राइट। क्योंकि डिफॉल्ट में तो होस्ट नेम पॉसिबल ही नहीं है ना, ऑटोमेटिकली अपने मन से तो कोई होस्ट नेम लेगा नहीं। अब इस तरीके से, बट मैं इसको इनेबल कर रहा हूं, मैंने एंटर किया और पासवर्ड भूल गया मैं, मुझे इसका पासवर्ड नहीं पता है, तो क्या करना पड़ेगा, अब रिकवरी करनी पड़ेगी। रिकवरी के लिए क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल ब्रेक की प्रेस करके हमें router में एंटर करना पड़ेगा। एंटर करने के बाद हम दूसरे मोड में आ जाएंगे, इस मोड में तो नहीं आएंगे, कहाँ, रोमन मोड में चले जाएंगे। रोमन मोड में जाके रजिस्टर वैल्यू को हमें चेंज करना है। चेंज करने के बाद रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद router जब दोबारा से रिस्टार्ट होगा तो वो स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल को इग्नोर कर देगा और डायरेक्टली लोड हो जाएगा, तो हम इनेबल करके एक्सेस कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं। ओके, देखिए अब मैं router को कंट्रोल ब्रेक की मेरे लैपटॉप में है, मेरे सिस्टम में है, तो मैं इसको कंट्रोल ब्रेक की कर लेता हूँ और router को ऑफ करता हूँ, राइट। अब कंट्रोल ब्रेक की प्रेस करके आपको router को ऑन करना है, राइट। और ऑन करने के बाद आप चेक करेंगे, वेट ए मिनट, ये देखिए रोमन मोड में आ गए, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ओके। आप कंट्रोल ब्रेक प्रेस प्रेस करेंगे, जैसे ही router ऑन होगा, ऑन होके आप रोमन मोड में आ जाएंगे, ओके। ये मैं फिजिकल router के साथ बता रहा हूँ, पैकेट ट्रेसर के साथ आप सारी चीज़ें, ये पॉसिबल नहीं है कि आप password recovery पैकेट ट्रेसर के साथ कर पाओ, इसके लिए आपको फिजिकल डिवाइस की रिक्वायरमेंट होगी, ओके। बट आपको चीज़ें पता होंगी, अगर आपने नोट डाउन कर रखा है, इस प्रोसेस को आपने राइट डाउन कर रखा है बुक में अच्छे से, नोटबुक में, अपनी कॉपी में, तो आप किसी को एक्सप्लेन करते समय आप इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो कि वो ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा कि आपने router का बैकअप लिया या नहीं, अगर इस प्रोसेस से आप उसको एक्सप्लेन करते हो तो, राइट। अब आपको यहाँ क्या करना है, रजिस्टर वैल्यू चेंज करनी है। आप स्क्रीन की तरफ देखिए, अब क्या करना है, रजिस्टर वैल्यू चेंज करनी है, उसके लिए आपको कमांड चलानी कॉन्फ्रेग। इस कमांड को आप लिख लीजिए config zero x two one four two. By default क्या है, मैंने आपको अभी दिखाया नहीं, अदरवाइज बाय डिफॉल्ट जो इसमें रजिस्टर वैल्यू होती है वो क्या होती है, zero x two one zero two. तो मैं इसको कर देता हूं config zero x two one four two, okay. इतना करने के बाद, इतना करने के बाद अब रीस्टार्ट करना है। तो रीस्टार्ट की देखो दो कमांड्स हैं। अगर आप हार्ड बूट कहते हो तो हार्ड बूट करने का कमांड ये होता है, router की पावर बटन को direct off on on off करना है, राइट। और अगर आप सॉफ्ट बूट करते हो तो router को with help of command reload करना है। तो जो रीस्टार्ट करने की कमांड होती है वो रीलोड होती है, लेकिन वो कमांड होती है जब आप प्रिविलेज मोड में हो तब। यहां प्रिविलेज में नहीं हो, इधर आप रोमन मोड में हो। तो रोमन मोड में अगर आप रिस्टार्ट कर रहे हो तो इधर आपको कमांड चलानी पड़ेगी रीसेट, इधर आपको कमांड चलानी पड़ेगी रीसेट, ओके। एंटर कर दिया मैंने, अब router रीस्टार्ट हो गया। अब रीस्टार्ट होते ही क्या होगा, अब IT index आपको नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखेगा? क्योंकि ये स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल को पिक नहीं करेगा, क्योंकि रजिस्टर वैल्यू तो चेंज हो गई, डायरेक्टली आईओएस को रैम में लोड कर देगा, सिंपल। और वहां पे कोई कॉन्फ़िगरेशन आपको नहीं मिलेगी, इसलिए आप router को एक्सेस कर लोगे। लेकिन आपको फाइल्स में चेंजेस कर रहे हैं तो उसका तरीका बात करते हैं अभी हम, ठीक है। देखिए router रीस्टार्ट हो चुका है, तो मैं इसको इनिशियली नो कर देता हूं। ध्यान से देखिए स्क्रीन की तरफ आप देखिए, इधर क्या लिख के आ रहा है, router ग्रेटर देन, मतलब इधर IT index लिख के नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि आपको पता है हम लोगों ने क्या किया हुआ है, इरेज कर, मतलब रजिस्टर वैल्यू को क्या कर दिया है, चेंज कर दिया। तो अब router ने जब फाइल को, आईओएस फाइल को डिकॉम्प्रेस किया, उसके बाद में स्टार्टअप एनवी रैम की तरफ router गया ही नहीं, वहां से फाइल उसने सर्च करने की कोशिश ही नहीं की, राइट। डायरेक्टली आप आ गए और इधर आप कर देते हो इनेबल।
एंटर। अभी आप प्रिविलेज मोड में हो, लेकिन अगर आप शो रन करोगे तो आपको कोई भी कॉन्फ़िगरेशन नहीं मिलेगी, राइट, ब्लैंक है, बट आपकी फाइल अभी प्रेजेंट है, जो भी कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल है वो प्रेजेंट है। ये देखिए, सो स्टार्टअप करिए, स्टार्टअप पे जाइए, देखिए अभी भी होस्ट नेम क्या है, IT index, ये पासवर्ड सीक्रेट लगा हुआ है। अब हम पासवर्ड देख नहीं सकते, बट पासवर्ड चेंज तो कर सकते हैं, लेकिन अब वही बात है, चेंज करने के लिए आपको चेंजेस कहाँ करोगे, आप रैम में करोगे, स्टार्टअप में जाके तो चेंजेस नहीं करोगे एनवी रैम में। तो इसका मतलब जो आपने रनिंग स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन वाली फाइल एनवी रैम में रखी है उसको कॉपी करके आप कहाँ लेके आओगे, रैम में, और रैम में आके फिर उसके अंदर चेंजेस करके उसके बाद आफ्टर that आप उसको सेव करोगे, राइट। तो रैम में लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, रैम तो अभी ब्लैंक है, तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा copy space startup config to running config. एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कभी भी किसी कंपनी में आप काम कर रहे हो तो copy space running to startup नहीं चलाओगे। क्यों नहीं चलाओगे? क्योंकि रैम तो आपकी ब्लैंक है, अगर आप रनिंग टू स्टार्टअप चलाओगे तो स्टार्टअप की कॉन्फ़िगरेशन भी आपकी रिमूव ओवरराइट कर देगा, राइट। तो इस वजह से इस बात को बहुत ध्यान रखना है, जब भी आप password recovery के बाद चेंजेस करते हो तो सबसे पहले आपको स्टार्टअप की फाइल को रनिंग कॉन्फ़िगरेशन में रखनी है, आफ्टर that changes करने। तो मैंने स्टार्टअप टू रनिंग कमांड को रन करा दिया, एंटर किया, देखिए IT index लिख के आ गया। इसका मतलब यह है कि वो फाइल क्या हो गई है, रनिंग में आ चुकी है। अब पासवर्ड आपको अभी भी नहीं पता, क्योंकि शो रन करोगे तो आपको पासवर्ड तो इंक्रिप्टेड दिखेगा। तो उसका तरीका यह है कि कॉन्फ़िगरेशन मोड में आप आइए और कॉन्फ़िगरेशन में आके आप इनेबल सीक्रेट पासवर्ड जो भी देना है आपको, Cisco suppose at the rate one two three four five six, ये पासवर्ड देना है, one two three four five six, right. आप कंट्रोल जेड से भी बाहर आ सकते हो और यहाँ पे डब्ल्यू आर शॉर्टकट कमांड है जिसके थ्रू आप राइट कमांड की हेल्प से सेव कर लोगे। तो अब ये कॉन्फ़िगरेशन सेव हो जाने के बाद आपका जो नया पासवर्ड है वो रहेगा और बाकी पुरानी कॉन्फ़िगरेशन सारी वही प्रेजेंट है, राइट। तो इस तरीके से आपका password recovery कंप्लीट हो जाता है, ओके। तो password recovery I think आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, मैंने डिटेल से डिस्कस करने की कोशिश की। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं password recovery के बाद router की जो ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। अब होता क्या है, ये जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ये आपको किसी को ईमेल करनी है। किसी ने बोला कि भाई router जो आपका IT index का router लगा हुआ है उस router पे जो कॉन्फ़िगरेशन है उस फाइल को हमें ईमेल करो, किसी सीनियर ने आपसे बोला, तो आपको उस router की फाइल को अपने कंप्यूटर पे एक्सेस तो करना पड़ेगा ना, तभी तो आप ईमेल करोगे जब उस फाइल को डाउनलोड करोगे, router की फाइल को बैकअप लोगे।
तो वो जो बैकअप कैसे लेते हैं with help of TFTP server का भी यूज करेंगे इसमें, तो बैकअप कैसे लेते हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। राउटर का बैकअप और बैकअप को रिस्टोर कैसे कराते हैं। अगर दो ऑप्शन है, आपसे बोला गया कि हमें राउटर की कॉन्फ़िगरेशन फाइल को मेल करो, या फिर आपको किसी सीनियर ने आपको राउटर की कॉन्फ़िगरेशन फाइल को आपको मेल किए और कहा इस फाइल को राउटर पे रिस्टोर करा के और फाइनली राउटर को आप नेटवर्क से कनेक्ट कर दो, राइट। तो दोनों ही कंडीशन में बैकअप एंड रिस्टोर वाला जो ऑप्शन है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। Okay, thank you so much and thanks for watching this video.